आठवीं वंदे भारत एक्सप्रेस चलने के लिए तैयार है और इस पर बातचीत करने के लिए खुद रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव जी हमारे साथ मौजूद हैं। आइए उन्हीं से बात करते हैं। अश्विनी जी, NEWS STATION में आपका स्वागत है सर। और वंदे भारत का जो सपना है जबरदस्त तरीके से पूरा हो रहा है, क्या कहेंगे?
माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी कल सुबह पोंगल के शुभ अवसर पर सिकंदराबाद से विशाखापट्टनम के बीच में वंदे भारत की सर्विस स्टार्ट करेंगे, शुभारंभ करेंगे। बहुत ही बड़ी सौगात है इस शुभ अवसर पर। दोनों तेलुगु स्पीकिंग स्टेट्स हैं, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना, इनके बीच में बहुत बड़ी सौगात है कल ये।
सर, बहुत से लोगों को डाउट था कि 75 ट्रेन का जो टारगेट है वो पूरा ही नहीं होगा। सबको लग रहा था कि ये सब ऐसे ही कहा जा रहा है, लेकिन जब प्रधानमंत्री मोदी का संकल्प आप लोग पूरा कर रहे हैं और उस दौरान हो क्या रहा है कि ट्रेन चलती है और पत्थर पड़ने लगते हैं, क्या कहेंगे ऐसे लोगों के लिए?
कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनको भारत को विकसित देश की तरह देखना नहीं चाहते हैं। कुछ ऐसे राजनीतिक दल भी है जिनको ये बात पच नहीं रही है, लेकिन जो भी इस तरह का प्रयास करेगा उसको कानून के अनुसार सज़ा मिलेगी। और भारत के विकास की ये यात्रा है, इसको एक दो पत्थर से रोक नहीं सकता कोई।
सर, एक और सवाल अब पैदा होता है, 75 ट्रेनें तो आप दे ही दे देंगे, सब लोगों को भरोसा होने लगा है, लेकिन अगली ट्रेन जो आएगी इसका अगला नेक्स्ट लेवल क्या होगा?
देखिए, वंदे भारत ट्रेन बहुत ही एक एडवांस ट्रेन है। इस टेक्नोलॉजी को अगर आप देखें, ज़ीरो टू हंड्रेड की स्पीड बावन सेकंड में कंप्लीट करती है। इस ट्रेन के अंदर, वंदे के अंदर जो नॉइज़ लेवल होता है, साउंड का जो लेवल है, वो लेवल अगर एयरक्राफ्ट से कंपेयर करें, एरोप्लेन से कंपेयर करें, उसका सौ गुना कम है, सौ गुना कम नॉइज़ लेवल है। झटके बिल्कुल नहीं, शोर बिल्कुल नहीं, कंफर्टेबल यात्रा। एक ऐसा, एक ऐसा डिज़ाइन है जो कि आज वर्ल्ड में प्रसिद्ध हो रहा है। अगर आपने नोटिस किया होगा, हाल ही में फाइनेंशियल टाइम्स जैसा एक इंटरनेशनल न्यूज़पेपर है, उसने इस पे बहुत बड़ी एक रिपोर्ट छापी है। अठारह देशों के न्यूज़पेपर्स में इसके बारे में, अ, वंदे भारत की ट्रेन के बारे में छपा है। माननीय प्रधानमंत्री जी का एक जो वृहत विजन है, जो एक बहुत ही बड़ा ट्रांसफॉर्मेटिव विजन है रेलवेज़ के लिए, ये उसकी एक बहुत बड़ी मिसाल है।
सर, विदेशों में भी चर्चा है, मतलब एक्सपोर्ट की भी कोई संभावना बन रही है?
हंड्रेड परसेंट तीन चार साल पाँच साल के बाद में जब तक इसको अच्छे से प्रूव हो जाएगी, वैसे भी अब तक अठारह लाख किलोमीटर से ज़्यादा वंदे भारत चल चुकी है, तो अब लोगों में एक कॉन्फिडेंस है, दुनिया भर में कॉन्फिडेंस है कि भारत में बनी हुई ट्रेन, डिज़ाइन, भारत की इंजीनियरिंग वैसे भी अब बहुत अच्छी मानी जाती है, तो ये डेफिनेटली एक्सपोर्ट होगी।
सर, पोंगल के मौके पर लोगों के लिए कुछ कहना चाहेंगे?
बहुत बहुत शुभकामनाएं। बहुत पवित्र दिन है, एक नए, नए वर्ष की शुरुआत होती है, हमारी संस्कृति का एक बहुत बड़ा पड़ाव है ये, इसके ऊपर बहुत बहुत शुभकामनाएं।
आपका ढेर सारा धन्यवाद।
धन्यवाद।
तो यहाँ आप समझिए, वंदे भारत एक्सप्रेस की जब भी बात होती है तो कहीं ना कहीं जबरदस्त तरीके से स्पीड की बात होती है, ट्रेन का बेहतरीन सफ़र उसकी बात होती है। तो आने वाले दिनों में भारतीय रेलवे का पूरा चेहरा बदल जाएगा। कैमरामैन हीरा मंडल के साथ सिद्धार्थ, NEWS STATION, सिकंदराबाद।